यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है 65 दिन सारा शोक आनन्द में बदल गया Big John लंदन की सड़कों पर 10 साल से भी ज़्यादा समय तक रह रहे थे इससे पहले उन्होंने 9 साल कैद में गुजारे थे उनके ज़्यादातर दांत तूट गए थे वे methadon के विसनी थे लंदन की सड़कों पर उनका उपनाम Big John था क्योंकि वे बड़े डीलडोल वाले विक्ती थे जिसने कभी सेना के लिए मुक्यबाजी की थी Big John हमारे रातरी आराधनाले में आये थे जिसे HTB में बनाया गया है वह अपने दोस्त Little John के साथ आये थे Big John उनसे प्यार करते थे और उन सभी युवाओं की सराना करते थे जिन्होंने उनकी देख भाल की थे वह चर्च में आने लगे वह अलफा में आये वह व्यसन से बाहर निकले परमेश्वर ने उनका जीवन शोक से आनद में बदल दिया वह सड़कों पर लोगों को इशु के बारे में बताने लगे हर सब्तह वह एक और दोस्त के साथ चर्च में आते थे अब सड़कों पर Big John के बजाए लोग उन्हें John the Baptist के नाम से पुकारने लगे सब्ता के अंत में होने वाले आलफा में वह एक व्यक्ती से मिले जो Real Estate में थे और उन्हें खुद के लिए रहने के लिए जगा मिल गई हमारी सभा में से एक दंत चिकित सकने उनके सभी तूटे हुए दातों को मुफ्त में बदल दिया उनकी मा और उनकी बेटी से उनका फिर से मेल मिलाप हुआ और अब उनके नाती पोतों के साथ उनके अच्छे संबन है जिनसे वह पहले कभी नहीं मिले थे इश्यू जीवन बदल देने वाले परमेश्यूर हैं वह लगातार लोगों का जीवन बदल रहे हैं हमारे परमेश्यूर नई शुरुवात और नए परिवर्तन के परमेश्यूर हैं वह शोक को आनन में बदल देते हैं भजन संहिता 30 का 11 भजन संहिता 30 का 8 से 12 तक उस परमेश्वर को पुकारें, जो जीवन को बदल देते हैं परमेश्वर आपके जीवन को बदल सकते हैं परमेश्वर विलाप को नर्ति में बदल डालते हैं वो हमारे शोक को आनन्द में बदल देते हैं यह तब होता है जब आप दया के लिए उन्हें पुकारें। दाउध ने परमेश्वर को पुकारा, हे परमेश्वर तू मेरा सहायक है। परमेश्वर ने विलाप को नरत्य में बदल डाला, परमेश्वर ने मेरा टाट उतरवा कर मेरी कमर में आनंद का पटू का बांदा है। जीवन के बाद जीवन बदल देने वाली ईश्व की कहानी सुनना, अचंभित कर देने वाली और आश्चरे जनक है, जिसमें सारा शोक आनंद में बदल जाता है। जब मैं आपकी दया और सहायता के लिए आपको पुकारता हूँ, तो आप मुझे उत्तर देते हैं। मेरा जीवन पूरी तरह से बदल देने के लिए मैं आपको सदा धनिवाद देता रहूँगा। नयानियम मरकुस 13 का 1 से 31 तक परमेश्वर के महान बदलाव के लिए तयार रहें। परमेश्वर आपके जीवन में जो भी बदलाव ला रहे हैं, यह उस बात का पूर्वा भास है जो इश्व के वापस आने पर होने वाला है। इश्व के समय में यरुशलेम का मंदिर प्राचीन विश्व का सबसे प्रभावशाले द्रश्व था। फिर भी इश्व ने उस उमारत की सांसारिक महिमा के परे देखा और जान लिया कि इसकी महिमा शन भर की है। इस लेखांश में वह शिश्व को वस्तु संबंदी महिमा के परे समझाते हैं और भविश्व के बारे में अनेक भविश्वानिया करते हैं। जब वह मंदिर से निकल रहा था, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, हे गुरु, देख कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन हैं। इश्व ने उनसे कहा, क्या तुम ये बड़े-बड़े भवन देखते हो, यहां पत्थर पर पत्थर भी बचाना रहेगा, जो धाया ना जाएगा। इश्व ने मंदिर के धाय जाने के बारे में भविश्वद्वानी की, जो की सन सत्तर में पूरी हुई। शायद वे इसी बारे में कह रहे थे, मैं तुम से सच कहता हूँ, कि जब तक ये सब बाते ना हो लेंगी, तब तक यह पीड़ी जाती न रहेगी। इश्व के वापस आने पर महान बदलाओ, धाया जाना। जिरू हमें सावधान करते हैं, कि जैसे जैसे अंत समय निकटाएगा, चीजें और भी खराब होती जाएंगी, तब तुम लडाईयां और लडाईयों की चर्चा सुनोगे, हर कहीं भुईडोल होंगे और अकाल पड़ेंगे, यह तो पीडाओं का आरम भी होगा, इससे भी खराब समय आने वाला है, उस दिन में उस क्लेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा, और चांद प्रकाश न देगा, और आकाश से तारगण गिरने लगेंगे, और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी, जैसे सुबह से पहले गहरा अंधेरा होता है, लेकिन सबसे अं को भेज कर प्रत्वी के इस छोर से आकाश की उस छोर तक चारों दिशाओं से अपने चुने हुए लोगों को इखटा करेंगे, जब इशु अंत समय में होने वाले महान बदलावों के बारे में बताते हैं, तब वह अपने मानने वालों के साथ उनके जीवन में बदलाव लाने के लिए भी चर्चा करते हैं, वह शिशियों को सावधान रहने और चौकस रहने के लिए तीन बार कहते हैं, इशु चाहते हैं कि हम गलत बातों पर से अपना ध्यान हटा कर इन तीन बातों पर ध्यान दें, नमबर एक भरमाया जाना, इशु अपने शिशियों को नमबर तीन, विलाप परंतु पवित्रा आत्मा है इशू के लोगों को सावधान रहने के लिए कहा जाता है और वे इस बात से आश्वस्त रहें कि इन सभी घटनाओं में परमेश्वर का नियंतरण बना रहेगा और सभी चीजों को सही करने के लिए इशू वापस आने वाले हैं इशू आपका धनिवाद की आप वापस आने वाले हैं आपको धनिवाद हलांकी पहले आप एक निर्बल और अपमान में आये थे लेकिन अब आप महान सामर्थ और महिमा के साथ वापस आने वाले हैं पुराना नियम लेवेवस्था 14 का 1 से 57 तक इतिहास के सबसे महान बदलाव के लिए परमेश्वर को धनिवाद दें क्या परमेश्वर चर्च को फिर से मजबूत करेंगे क्या वह मानव जाती को बदल सकते हैं क्या वह अपराद दर कम कर बंदिग्रह को खाली कर सकते हैं क्या वह विवाह और परिवार के स्थिति को बदल सकते हैं क्रूस पर इतिहास का सबसे बड़ा बदलाव हुआ जब उन्होंने हमारे लिए अपना लहू बहाया था जो की बड़ी पराज़य के समान नजर आ रहा था परमेश्वर ने उससे सदाकाल की महान विजए में बदल दिया ऐसा करके उन्होंने हम सभी को हमारे समाज में दुनिया बदल देने वाली परमेश्वर की योजना का हिस्सा बनाया है आज की पुराने नियम के लेखांच में इन सभी घटनाओं को पहले से बताया जा चुका है लिव्यवस्ता की पुस्तक में हम पाप और अपराद के कारण बार बार शुद्धी करण की अवस्शक्ता को पढ़ते हैं बलिदान करना अवशक्ता प्रायश्चित करना जरूरी था निर्दोष मेंने का लहू और जो पाप से प्रायश्चित और शुद्धी लाता है प्रेरीत पॉलूस समझाते हैं कि ये सभी किस तरह से इश्व के महान बदलाव को दर्शाते हैं जिसकी गवाही व्यवस्था और भविश्वद्वक्ता देते हैं रोमियो 3 का 21 आज हम लेव्यवस्था में जो कुछ पढ़ते हैं उसे इश्व की गवाही के लिए तैयार किया गया था पॉलूस आगे कहते हैं परमेशुर की वह धार्मिक्ता जो इश्व मसी पर विश्वास करने से सब विश्वास करने वालों के लिए है उनके अनुग्रह से उस छुटकारे के द्वारा जो मसी इश्व में है इसके परिणाम स्वरूप आज हम विश्वास से परमेशुर के पास पहुँच सकते हैं। लेवियवस्था के इस लेखांश में हम पढ़ते हैं कि जल छिडकने के साथ साथ लहुच छिडकने के द्वारा शुद्धी करण किया जाता था। नए नियम में इसे पूरवभास के रूप में लिया गया है कि इश्व हमें किस तरह से शुद्ध करते हैं। तो इबरानियों के लेख कहते हैं कि तो आओ हम सचे मन और पूरे विश्वास के साथ और विवेक को दोश दूर करने के लिए हृदय पर छिडकाव लेकर और देह को शुद्ध जल से धुलवा कर प उसे परमेश्वर ने उसके लहू के कारण एक ऐसा प्रायशित ठहराया। रोमियों 3 का 25 इस तरह से इतिहास बदला गया। इस तरह से बिग जौन का जीवन बदल गया। इस तरह से मेरा जीवन भी बदल गया। इस तरह से विलाप आनद में बदल गया। इश्व के लिए परमेश्र को धनिवाद प्रभू मैं आपको धनिवाद देता हूँ कि आपने पहले से ही इतिहास बदल दिया है प्रभू मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप हमारे देश को बदल देंगे मैं प्रार्थना करता हूँ कि अपनी आत्मा उन्डे लिए अपने चर्च को मजबूत कीजिए वैवाहिक और पारिवारिक जीवन को बदल दीजिए अपराध दर कम हो जाए बंदिग्रह खाली हो जाए हमारे शहर कस्बे और गाउं बदल जाए आपका राज ये आए ऐसा लगता है पुराने नियम में फफूद एक बड़ी समस्या थी इसके लिए इलाज काफी पैचिंदा था और जिसमें याजक भी शामिल थे याजक के निवास्तान में नमी होती थी जो शायद एक जैसी हो मैं खुश हूँ कि जब भी उनके घरों में फफूद का समस्या होती है तो निकी की सबा के सदस्य फोन नहीं करते वो बहुत ज़्यादा व्यवहारिक नहीं है आज का वच्चन तुने मेरे लिए विलाप को नृत्य में बदल डाला तुने मेरे टाट उतरवा कर मेरी कमर में आनन का पटू का बांदा है बजन सहीता तीस का ग्यारा